दोस्तों, आप लोग बार बार कमेंट कर रहे हैं कि Video editing के लिए laptop चाहिए, बजट लेकिन कम है, पचास हजार के अंदर अंदर बताइए। तो ये मैं वीडियो लेकर के आ गया हूं। इसके अंदर सारे laptop की जो मैं बात करने वाला हूं ये पचास हजार के अंदर अंदर हैं। पचास हजार रुपए मान सकते हैं क्योंकि उससे ज्यादा नीचे के नहीं हैं, उसी के आसपास के हैं। तो ये सारे laptop जो हैं आप Video editing में माहिर अगर हैं तो इस पे कर सकते हैं, क्योंकि ये सारे जो कॉन्फ़िगरेशन है हमारे यहाँ यूज़ हो रहे हैं। इस वक्त मेरे पास जो है gaming laptop video editing के लिए दस laptop काम कर रहे हैं और उन सब में यही सब मिला जुला कॉन्फ़िगरेशन है और जिसमें बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो Video editing के लिए, गेमिंग्स के लिए एक्चुअली ये gaming laptop ही है और gaming laptop पर ही आप Video editing कर पाएंगे। तो ये मेन पर्पज जो है हमारा, बजट को ध्यान में रखते हुए हमें Video editing करना है तो कौन सा laptop चाहिए, और ये सारे laptop बिल्कुल उसी के लिए हैं। कौन कौन से मॉडल हैं समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, हमें अच्छा लगता है, हमें लगता है कि आप लोग अपना प्यार हमें दे रहे हैं और प्लीज प्यार करते हैं, चैनल को प्यार करते हैं तो जाहिर भी करते रहें और उसके लिए कुछ नहीं करना है, बस आपको लाइक करना है। आइए दोस्तों हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले सबसे फेमस मॉडल आसूस का टफ गेमिंग, बहुत ही फेमस रहा है और ये खराब नहीं होता, बहुत ही ड्यूरेबल मॉडल रहा है आसूस का। ये 15.6 इंच का फुल एचडी डिस्प्ले 144 हर्ट्ज के साथ में ये आता है। बहुत ही अच्छा gaming laptop हो सकता है और राइजन 5 4600 एच सीरीज का प्रोसेसर है। एच सीरीज हाई परफॉर्मेंस के लिए होता है, इसीलिए laptop थोड़े मोटे हो जाते हैं लेकिन परफॉर्मेंस में बिल्कुल भी नहीं दबते हैं। एच सीरीज का प्रोसेसर के साथ में अगर 50,000 के अंदर कोई laptop मिल जाए तो क्या ही कहने हैं, बहुत ही मजा आने वाला है। फोर जी बी एनवीडिया जीफोर्स का जो है जी टी एक्स 1650 लगा हुआ है और ये बहुत है, रेंडरिंग ठीक ठाक टाइम पे हो जाता है। क्योंकि हमें प्रीमियर प्रो चलाना है तो उसके लिए प्रोसेसर थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए। तो ये जो प्रोसेसर है ये बहुत ही कमाल का प्रोसेसर है उसको हैंडल करने के लिए, और बाकी जो है रेंडरिंग के लिए ठीक ठाक टाइम में जो है जी टी एक्स 1650 दे देता है। जरूरत ही नहीं क्योंकि हमारा बजट भी कम है। आठ जीबी रैम के साथ में पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी है जो कि बहुत है। Video editing के लिए इससे ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। 2.3 केजी इसका वेट है, ब्लैक कलर का है। बाकी सारे पोर्ट्स जो है आपको भर भर के मिल जाते हैं जितने की आपको जरूरत है। अगर उन सब पर मैं बात करने लगूंगा तो वीडियो खामोखा लंबी हो जाएगी, टाइम कम है, सिर्फ मेन मेन पॉइंट पे हम लोग बात कर लेते हैं। अभी फिलहाल उनचास हजार नौ सौ नब्बे रुपये यानी कि 50,000 का ही मान करके चलिए, ये दस रुपये कम, दस रुपये कम में ये मिल जाएगा जो कि बिल्कुल वर्थ कर रहा है, इसको आप बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट की बात करें तो वो मिलता है एमएसआई का G F fifty three thin laptop है ये। इसके अंदर एक ही हमको प्रॉब्लम लगती है कि इसके अंदर सिंगल फैन होता है जिसके अंदर से थोड़ा सा साउंड कर रहा होता है। और ये जो है इंटेल आई फाइव का टेंथ जनरेशन के साथ में टेन फाइव हंड्रेड एच सीरीज का प्रोसेसर लगा हुआ है। ये भी हाई परफॉर्मेंस के लिए है। तो चूंकि ये ग्राफिक के साथ में ये भी laptop हमारे यहाँ यूज हो रहा है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देता है। 144 हर्ट्ज का डिस्प्ले है ये, आठ जीबी रैम के साथ में पाँच सौ बारह जीबी का एसएसडी इसके अंदर लगा हुआ है और एनवीडिया का G T X sixteen fifty four GB का जो है ग्राफिक इसके अंदर आपको मिलने वाला है, जो कि इसका भी जो है फंडा उसी के आसपास का रहने वाला है। और चूंकि थोड़ा सा टेंथ जनरेशन प्रोसेसर है लेकिन एच सीरीज का है, हमारे पास जो है वो यू सीरीज का प्रोसेसर के साथ में जो है कॉन्फ़िगरेशन में है, वो भी बहुत अच्छा काम करता है। लेकिन यू सीरीज में और एच सीरीज में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस है। एच सीरीज बहुत अच्छा काम करता है। इसका प्राइस अड़तालीस हज़ार नौ सौ नब्बे यानी कि फोर्टी नाइन थाउजेंड में ये आपको मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छा laptop ये भी आपके लिए हो सकता है। बाकी नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो जो है आपको मिलता है Lenovo IdeaPad Gaming 3 का मॉडल। ये भी बहुत अच्छा मॉडल है आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन प्रोसेसर के साथ में। पिछला जो आपने देखा वो आई फाइव टेंथ जनरेशन के साथ में, ये इलेवेंथ जनरेशन का प्रोसेसर है। इसके साथ में 15.6 इंच का full H D I P S display इसके अंदर मिल रहा है। आठ जीबी रैम, पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी के साथ में, और इसके अंदर भी जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी ही लगा हुआ है। टू पॉइंट टू फाइव के जी इसका वेट है। दिखने में बहुत ही खूबसूरत जो है ये मॉडल लगता है और ये भी मॉडल हमारे यहाँ चल रहा है, बहुत ही सेटिस्फेक्शन रिजल्ट देता है। Video editing के लिए ज़्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। कई सारे मॉडल मैं बता रहा हूं, कोई मॉडल आपको जो पसंद है, कोई ब्रांड आपको पसंद हो सकता है, इसीलिए मैं अलग-अलग ब्रांड का अलग-अलग मॉडल मैं आपको दिखा रहा हूं। जो मॉडल आपको सही लगे वो मॉडल बाय कर सकते हैं। इसका भी प्राइस आपको फिफ्टी थाउजेंड ही पड़ेगा। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, थोड़ा सा ऊपर जाना चाहते हैं तो ये मॉडल है। प्राइस में आपको ऊपर नहीं जाना है, प्राइस उतना ही है, लेकिन जो पिछला आपने देखा उन सब में ये मॉडल थोड़ा सा ऊपर हो सकता है परफॉर्मेंस में। रीजन क्या है इसका? क्योंकि मॉडल वही है, Lenovo IdeaPad Gaming 3 का ही मॉडल है। इसके अंदर AMD Ryzen 5 का 5600H प्रोसेसर लगा हुआ है, लेटेस्ट प्रोसेसर है, बहुत ही कमाल का काम कर रहा है मार्केट में, इसके लोग फैन हो चुके हैं। ये प्रोसेसर इतना बेहतरीन काम करता है, चूंकि एच सीरीज का है, मेरे पास जो laptop है सेम यही है, 5600 यू सीरीज है, उस पर भी कभी नहीं लगा कि कभी दब रहा है। तो ये तो एच सीरीज का है, ये तो मास्टर है बिल्कुल भी, बिल्कुल बेफिक्र होकर के इसको बाय कर सकते हैं। फुल एच डी डिस्प्ले के साथ में, आईपीएस पैनल के साथ में मिल रहा है, आठ जीबी रैम, पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी, बाकी ग्राफिक वही है, बस प्रोसेसर चेंज हुआ है। प्राइस की बात करें तो ये भी आपको जो है दस रुपए कम, टेन रुपीज कम, फिफ्टी थाउजेंड मिल रहा है। फिफ्टी थाउजेंड में दस रुपए कम मिलेंगे। इस डील का फायदा आपको जरूर मिल रहा है। नेक्स्ट की बात मैं करूं तो वो लेनोवो पर ही, क्योंकि लेनोवो में बड़ा जबरदस्त डील आया हुआ है। लेनोवो आइडियापैड गेमिंग 3 के अंदर ही प्रोसेसर आपको वही है, राइजन 5 का 5600H प्रोसेसर लगा हुआ है, बाकी सब कुछ वही है। इसके अंदर आपको ड्यूल स्टोरेज मिल रहा है।
पिछले वाले के अंदर पाँच सौ बारह जीबी का एसएसडी आपको मिल रहा था, इसके अंदर दो सौ छप्पन GB SSD plus one TB का हार्ड ड्राइव मिल रहा है। ये बहुत अच्छी बात है। वन टीबी में आप डाटा रख सकते हैं, दो सौ छप्पन जीबी के अंदर जो है आप ऑपरेटिंग सिस्टम और उसके साथ में आप जो है जो भी सॉफ्टवेयर अगर इंस्टॉल करेंगे वो कीजिए, मस्त परफॉर्मेंस देगा और वन टीबी आपको डाटा के लिए भी मिल जा रहा है। इसका एक प्लस पॉइंट हो सकता है और इसके लिए आपको जो है नाइन हंड्रेड रुपीज ज्यादा देना पड़ेगा, यानी पचास हजार नौ सौ रुपए का इसका प्राइस है, जो कि बिल्कुल वर्थ कर रहा है, आपको ले लेना चाहिए, बहुत अच्छा है। जिनके लिए नौ सौ रुपये मायने नहीं रखता है, पिछला वाला मॉडल छोड़ करके ये मॉडल ले लीजिए, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। उसके बाद नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं तो वो भी लेनोवो का ही है, Lenovo i five eleventh generation का, आइडिया पैड गेमिंग थ्री ही है। आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन के साथ में जो है अगर आपको चाहिए, डिस्प्ले वगैरह सब कुछ सेम है, मॉडल सेम है, सोलह जीबी जिनको चाहिए, काफी लोग कहते हैं कि नहीं सोलह जीबी हमको चाहिए, तो इलेवेंथ जनरेशन के साथ में सोलह जीबी पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी के साथ में अगर आपको चाहिए ग्राफिक थोड़ा सा और powerful, G T X sixteen fifty थोड़ा सा आउटडेटेड हो गया है, लेकिन जिनको प्रीमियर प्रो ही चलाना है उनके लिए ओल्ड भले है लेकिन ठीक है, बिल्कुल काम कर सकते हैं। लेकिन नहीं जी, हमें वो नहीं चाहिए। इसके अंदर जो लगा हुआ है एनवीडिया का आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी लगा हुआ है, तो इसका प्लस पॉइंट मिल जाता है, लेकिन ये महंगा है। उसका प्लस पॉइंट तो है लेकिन महंगा है, ये आपको सिक्सटी फाइव थाउजेंड में पड़ेगा। ये एक्चुअली अब आप कहेंगे कि आपने फिफ्टी थाउजेंड बोला था, उसके अंदर का laptop की बात करेंगे, लेकिन एक्चुअली दो मॉडल मिल रहा था तो मैंने सोचा कि आपको बता देता हूं, बाकी लेना नहीं लेना वो आपकी मर्जी है। तो थोड़ा सा और ज्यादा, थोड़ा सा अगर जिनका कैपेबिलिटी है कि नहीं पंद्रह हजार हम और, और महंगा ले लेंगे, थोड़ा सा और अच्छा ले लेंगे, तो डील में इसका फायदा जरूर हो रहा है। ये हमेशा सेवेंटी थाउजेंड प्लस ही मिलता है, तो इसको बिल्कुल आप बाय कर सकते हैं। इसके अलावा थोड़ा सा और ऊपर जाएंगे तो इसके अंदर यानी कि फोर के Video editing करना चाहते हैं तो उनके लिए ये बिल्कुल अच्छा हो सकता है। फोर के Video editing करना laptop के अंदर, चूंकि डेस्कटॉप अच्छा होता है, लेकिन अब कौन सा अच्छा है वो आपका पॉइंट है, व्यू पॉइंट है। इसके बहुत सारे कंडीशन होते हैं, इस पर मैंने वीडियो बना रखा है, उसको जरूर देख लें अगर समझ में नहीं आ रहा है कि डेस्कटॉप ले कि laptop ले, इस पर मैं वीडियो बना रखा हूं, आप देख सकते हैं। लेकिन यहां पर फोर के के लिए क्योंकि इसका प्रोसेसर बहुत ही बेहतरीन है, पावरफुल है, राइजन सेवन है ये, राइजन सेवन का फिफ्टी एट हंड्रेड एच प्रोसेसर लगा हुआ है जो कि बहुत पावरफुल है। फोर के Video editing के लिए बहुत अच्छा है, गेमिंग के लिए भी बहुत अच्छा है। 15.6 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले वही है आपका जो पिछला आपने देखा I P S panel के साथ में, आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी के साथ में विंडोज इलेवन सारा कुछ वही मिलने वाला है, नॉर्मल जो चीजें होती हैं। बाकी ग्राफिक इसके अंदर एनवीडिया का R T X thirty fifty four G B मिल रहा है, जो पिछले वाले में है वही ग्राफिक इसके अंदर भी है, लेकिन प्रोसेसर हाई हो जा रहा है और इसका प्राइस बहुत अच्छा भी फिलहाल है, सिक्सटी एट थाउजेंड में ये आपको मिल जाएगा, जो कि बिल्कुल वर्थ कर रहा है। तो इस तरीके से Video editing के लिए अच्छा सा laptop चाहिए तो थोड़ा सा ऊपर जाते हैं तो आप इन दोनों में से इलेवेंथ जनरेशन में से ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको ग्राफिक बड़ा ही पावरफुल मिल रहा है। इसके अंदर जो है आपको आपकी जो रेंडरिंग है वो फास्ट हो जाएगी। उसके अलावा अगर लास्ट वाला लेते हैं सिक्सटी एट थाउजेंड तक पहुंचते हैं तो ये राइजन सेवन का फिफ्टी एट हंड्रेड एच जो प्रोसेसर है ये कमाल का प्रोसेसर है, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस देने वाला है। तो इस तरीके से मैं उम्मीद करता हूं Video editing laptop के लिए आप लोग सिलेक्शन कर पाएंगे। सारे के सारे अच्छे हैं, आपको मॉडल कौन सा अच्छा लगता है, स्टोरेज कौन सा पसंद है, थोड़ा सा अपना भी आपको देखना पड़ेगा कि आपको कौन सा अच्छा लगता है। हमें जो सही लगा, हमारा जो एक्सपीरियंस, क्योंकि laptop का भरमार लगा हुआ है, हमारा एक्सपीरियंस जिसको सही बताया वो मैं laptop आपके सामने रख दिया हूं। इसमें आपको भी थोड़ा सा सिलेक्शन करना पड़ेगा, जो आपके हिसाब से सही लगे वो आप बाय कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इस टाइप की वीडियोस आती रहें इसके लिए जरूरी है कि वीडियो को शेयर भी करते रहें, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, हमें अच्छा लगता है। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। बार बार चैनल पर आकर के बार बार वीडियोस को देखने के लिए आप सभी का बहुत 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 दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।